हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। रोज़ की तरह आज मैं फिर से लेके आई हूँ बहुत ही useful kitchen tips and tricks. अगर आपको पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिए, साथ ही अपने दोस्तों और फैमिली के साथ वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिए। तो चलिए फ्रेंड्स, आज देखते हैं होली का न्यू tips and tricks. आज के tips में हम देखेंगे फ्रेंड्स कि होली पर हम सभी लोग कलर लगाते हैं, गुलाल लगाते हैं, बट कई लोगों की स्किन पर ये सेट नहीं होता, जिससे खुजली या फिर एलर्जी जैसी होती रहती है। तो फ्रेंड्स, आज का टिप उन लोगों के लिए है जिनकी स्किन पर कलर एलर्जी करता है। तो उसके लिए क्या करेंगे हम, जिससे कलर एलर्जी ना करे, तो हमें लेना है नारियल का तेल। और नारियल का तेल इस तरीके से अपने हाथों और पैरों पर लगा लेना है इस तरीके से। और इस तरीके से लगाने के बाद जब हम कलर खेलते हैं यानी होली खेलते हैं तो वो कलर या फिर गुलाल हमारे ऊपर लगेगा तो हमारी स्किन पर कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होगा, क्योंकि हमने सबसे पहले नारियल का तेल लगा लिया है और उसके बाद हमने होली खेली है। तो आप जब नहाओगे तो ये अपने आप उतर जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस तरीके से अपनी स्किन को बचा सकते हैं एलर्जी होने से। तो फ्रेंड्स, ये देखिए मैं आपको लगाकर बताती हूँ डेमो के लिए कि जैसे हमने यहाँ पर ये देखिए कलर लगा है, तो इस कलर को लगाने के बाद हम इस तरह नॉर्मल पानी से धो सकते हैं, वरना हम एक कॉटन लेकर और कॉटन को इस तरीके से इस रफ करेंगे तो ये सारा कलर उतर जाएगा धीरे धीरे। आप देखिए यहाँ पर ये गुलाल है मेरे पास, तो हम आमतौर पर गुलाल से ही होली खेलते हैं, तो गुलाल को हम बहुत ही आसानी से इस तरीके से हटा सकते हैं। और कॉटन से हटाने के बाद हम नॉर्मल पानी से धोने के बाद ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो फ्रेंड्स, आप इस टिप को ज़रूर फॉलो कीजिए। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट टिप की। नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स बच्चों को लेकर है। जब भी बच्चे होली खेलते हैं तो कई बार उनके नाखून में कलर फंसकर नाखून के अंदर खुजली वगैरह आने लग जाती है या फिर नाखून में सोजन आ जाती है। तो ये चीज़ ना हो तो उसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले हमें बच्चों के हाथों पे नारियल का तेल लगाना है और उसके बाद हम जो हमारे बच्चों के नाखून होते हैं तो उनके ऊपर लगाएंगे हम नेल पेंट। आप नेल पेंट कोई भी कलर का लगा सकते हो, तो उसे बहुत ही सफाई से नहीं लगाना, उसे ऐसे लिपा पोती करना है, यानी इसको नाखून को अच्छे से भर देना है। इससे ये फ़ायदा होगा फ्रेंड्स कि नेल पेंट बच्चों के नाखून पर लगी होगी तो कलर हमारे बच्चों के नाखून के अंदर नहीं फंसेगा, तो इससे बहुत ही वो सेफली होली खेल सकती है। और उसके बाद हम रिमूवर से इसको साफ़ कर देंगे। तो फ्रेंड्स, आपको टिप कैसे लगी? अगर अच्छी लगी है तो इस टिप को फॉलो कीजिए, साथ ही वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, क्योंकि बच्चों की स्किन बहुत ही नाजुक होती है तो उनके पूरे शरीर पर भी हमें नारियल का तेल लगाना चाहिए और नाखून पर इस तरीके से नेल पेंट कर देनी चाहिए। तो चलिए फ्रेंड्स, देखते हैं नेक्स्ट टिप की ओर।
नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स, बच्चों के ऊपर कलर लग जाने के बाद इसको बहुत ही आसानी से कैसे उतारा जाए। अगर हम इसको रगड़ते हैं तो बच्चे को बहुत ही परेशानी होती है और वो फिर रोने लग जाते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना है जिससे कलर बहुत ही आसानी से उतर जाए। तो इसके लिए हम लेंगे मलाई। तो हमें बिल्कुल थोड़ा सा मलाई लेना है और मलाई को इस तरीके से जो कलर होता है या फिर हमारे फेस के ऊपर कलर लग जाता है तो हमें जैसे इस हैंड के ऊपर लगाया यानी हाथ के ऊपर मलाई का लेप किया, उसी तरह हमारे फेस के ऊपर करना है। और उसके बाद हम एक कॉटन से इस प्रकार से इसको उतार लेंगे। तो इससे क्या होता है, इस मलाई के साथ ही कलर उतर जाएगा, इससे ज़्यादा परेशानी नहीं होंगे। तो बहुत ही ईजीली हम कलर को छुड़ा सकते हैं। और यहाँ पर फ्रेंड्स आप देख सकते हो कि कॉटन ने कितना जल्दी इस कलर को छुड़ा लिया है। तो आप इस टिप को एक बार ज़रूर फॉलो कीजिए अगर आपके बच्चे के कलर छुड़ाना हो तो, या चाहे बड़े हो चाहे छोटे हो, किसी के कलर लग जाने के बाद हम बहुत ही आसानी से छुड़ा सकते हैं। तो नेक्स्ट टिप फ्रेंड्स हमारे फेस पर आती है कि फेस पर बहुत ही ज़्यादा कलर लग जाता है या फिर उसके बाद खाज खुजली आने लग जाती है, तो हमें उसको थोड़ा ठंडा करने के लिए क्या करें। तो हमें होली खेलने के बाद तुरंत हमें एक बेसन का लेप बनाना है। तो उसके लिए हम एक चम्मच बेसन लेंगे और एक चम्मच दही लेंगे। दही के साथ हम मिलाएंगे थोड़ा सा शहद। शहद मिलाने के बाद हम इसके साथ कोकोनट ऑयल यानी नारियल का थोड़ा तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद फ्रेंड्स हमें इसका एक लेप बनाना है अच्छे से, बहुत ही अच्छे से इसको मसल कर हमें एक लेप की तरह बना लेना है, क्योंकि जिस तरीके से हम उपटन बनाते हैं हमारे फेस के लिए ठीक उसी तरीके से बनाना है। और उसके बाद हम डालेंगे इसमें गुलाब जल। तो थोड़ा सा हमें गुलाब जल का स्प्रे कर देना है इसमें और उसके बाद हम इस उपटन को हमारे फेस पर लगाएंगे। तो इससे फ्रेंड कई बार क्या होता है, हमारे फेस पर कलर सेट नहीं करता, आंखों में जलन होने लग जाती है या फिर हमारे फेस पर जलन होती है। तो हमें इस तरीके से जैसे मैंने यहाँ पर हाथ पर लेप लगाया है ठीक उसी तरीके से हमें हमारे फेस पर लेप को लगा लेना है और उसके बाद सूखने के बाद हमें नॉर्मल पानी से धो लेना है। तो इससे हमारी स्किन बहुत ही अच्छी रहेगी और साथ में जो हमारी आंखें या फिर फेस जल रहा था कलर से तो वो बहुत ही अच्छे से सेट हो जाएगा। और बाद में हमें लगाना है इस तरीके से गुलाब जल। तो एक बार हमें हथेली में लेकर हमारे फेस पर गुलाब जल लगा लेना है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स हम हमारे फेस को कलर से बचा सकते हैं। तो इतना कुछ करने के बाद बात आती है हमारे कपड़ों की। वाइट कलर के जो कपड़े होते हैं उन पर इस तरीके से कलर लग जाने के बाद बहुत ही मुश्किल से हटते हैं। तो आज हम बताएंगे इसको बहुत ही आसानी से हटाने का बहुत ही एक यूनिक टिप। तो उसके लिए फ्रेंड्स हम लेंगे यहाँ पर पानी। तो पानी को हमें इतना नहीं लेना, थोड़ा एक छोटा बर्तन में जितना हमारा कपड़ा होता है उस हिसाब से पानी लेना है। और उसके बाद इस पानी में हम डालेंगे रिन, यानी इस तरीके के बोतल में रिन आता है तो वो डाल देंगे। तो ये वाइट कपड़ों के लिए बहुत ही एक रामबाण इलाज है।
कितना भी कलरफुल वाइट कपड़ा हो तो उसको इस तरीके से 10 मिनट के लिए पानी में डुबोकर छोड़ देना है और 10 मिनट के बाद हमें इस कपड़े को अच्छे से मसलना है, जिससे ये कलर उतर जाएगा। बहुत ही आसानी से आपको मैं यहाँ पर बताती हूँ फ्रेंड्स, ये बिल्कुल डेमो के मैंने यहाँ पर बिल्कुल छोटा सा कपड़ा लिया है आपको बताने के लिए। तो फ्रेंड्स, आपको इस तरीके से इस कपड़े को मसलना है और मसलने के बाद आप देखिए यहाँ पर इसका कलर इतना चेंज हो गया है, यानी धीरे धीरे ये उतर रहा है। तो हमें पाँच मिनट तक इस तरीके से रगड़ना है। तो रगड़ने के बाद आप देखोगे कि ये जो कलरफुल था बिल्कुल हट जाएगा और ये कपड़ा है जो बिल्कुल वाइट कलर का हो जाएगा। तो आप यहाँ पर देख सकते हो। तो फ्रेंड्स, आप भी इस तरीके से वाइट कपड़ों पर लगा हुआ दाग हटा सकते हो, चाहे कलर का हो या फिर कोई भी कलरफुल दाग लगा हो, तो वाइट कपड़ों के लिए ये बहुत ही एक अच्छा टिप है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर हमने स्किन और कपड़े का देख लिया है कैसे कलर साफ करना है। तो अब हम बारी आती है हमारे पर्स की, क्योंकि हम घर के अंदर होली खेलते हैं तो इस तरीके से हमारे जो पर्स होता है घर का, तो वो इस तरीके से ख़राब हो जाता है। और पर्स एक बार ख़राब हो जाने के बाद धीरे धीरे करके साफ़ होता है, एक बार में क्लीन नहीं होता। तो आज मैं बताऊंगी एक ही बार में कलर को रिमूव करने के लिए बहुत ही आसान सा टिप है फ्रेंड्स, आप देखते रहिए। तो यहाँ पर इस तरीके से जो कलर लग गया तो उसमें हमने डालना है थोड़ा पानी, और पानी को डालकर हमें इस तरीके से साफ़ करना है। तो आप कोई भी कपड़े या फिर पोचे से हमें इस तरीके से साफ़ करना है। तो साफ़ करने के बाद आप देखोगे फ्रेंड्स कि एक बार में ये नहीं उतरा, तो उसके बाद हम क्या लगाएंगे, साफ़ तो हो जाता है बट ये देखो पिंक कलर अभी भी इसमें दिख रहा है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हमारे घर पर जो होता है हार्पिक, तो हम हार्पिक की थोड़ी बूंद इसमें डालेंगे और डालने के बाद हमें इसके साथ डालना है पानी। पानी को डालकर अब हमें फिर से एक कपड़े से साफ़ करना है। तो इसको एक दो बार इस तरीके से मारेंगे कपड़े को तो बिल्कुल क्लीन हो जाएगा ये पर्स। तो फ्रेंड्स, आज के बताए हुए सारे टिप को आप एक बार फॉलो करके ज़रूर देखिएगा, आपको रिजल्ट तुरंत मिलेगा। तो फ्रेंड्स, आपको ये वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.